संसद में दिखाना, यह महादेव का अपमाल है, भगवान शिव का अपमाल है, जहां भगवान शिव है हुआ तो हम सद्धा से बात करते हैं, आस्था से बड़ी कोई चीज नहीं है, जीव से निकाला एक फोटोर दे, भगवान शिव कोई फिल्मी का लाकार थोड़ी है, भगवान शिव कोई नोटंकी के पातर थोड़ी है, जिस तरह जेव से निकालो संसत के पटल पर रखता हूँ, दूसरी बात, उन्होंने हिंदूओं को कोसने का ठेका ले रखा है, क्या? आप हिंदूओं को हिंसक कह रहे हैं, हिंसा से हिंदूओं का मतलब क्या? जिस धर्म में चीटी को मारने की अनुमती नहीं है, उस हिंदू समाज को आप हिंसक बता रहे हैं? मुझे लगता है कि राहूल गांदी जी को ऐसा लगता है कि हिंदूओं को मिटाए बिना, हिंदूओं को घाली दीए बिना, हिंदूओं को kritिसाइज किये बिना, बीजे पी को नहीं हराये जा सकता है, पहले वो समझते थे कि बीजेपी हिंदुत्व है अब उन्हें लगता हिंदुत्वी भाजपा है आज उन्हें हिंदुगों को बड़ी ठेस लगी होगी बड़ी तकलीफ हो रही होगी जिन्होंने इन्हें वोट दिया है ये बहुत बड़े चिंतन का विश है अब पूरे विपक्ष के उन नेताओं को भी सोचना पड़ेगा मैं पूरे विपक्ष के राजिनेतिक दलों के नेताओं मैं पूछना चाहता हूँ अखलेश यादव जी से जवाब ने मम्ताव इनर जी तेजस्वी यादव बताएं राहूल गांदी जी को उन्होंने अपना नेताओं चुना है अखलेश यादव जी तेजस्वी यादव जी लालू यादव जी मम्ताव इनर जी जी अर्विंद केजरिवादी सब बताएं क्या हिंदू हिंसक है है एक हिंदू ने आपको वोट नहीं दिया है जिन हिंदू ने आपको वोट दिया है वो कितना दुखी हो रहे होंगे कि पूरी कम्युनिटी को हिंसक बताMaster जाना है मुझे लगता है कि राहुल जी को हिंदू समाज से छमयाच ना करनी चाहिए जो वो नहीं करेंगे फिर भी मैं अनरोध कर रहा हूं और मैं अपेक्षा करता हूं कि उन्हें करनी चाहिए कि सवाल एक व्यकती का नहीं है सवाल एक पाइटी का नहीं है सवाल भारत का है सवाल भारत के अस्तित्व रस्मिता का है प्रधानमंत्री किसी पाइटी का किसी एक राज्ज का नहीं होता प्रधानमंत्री जब बन जाता है तो भारत को रिप्रेजेंट करता है उसका सम्मान होना चाहिए जो राहूल गांदी करना नहीं चाहते राहूल गांदी जी नरेंदर मोदी से इतनी नफरत करते हैं ये उनके शब्दों में आ जाता है, हमारे हैं संस्कृति है, हमारे हैं सब्धा है, वो लोगसभा अद्धेक्ष के उपर भी टिपड़ी कर रहे हैं, लोगसभा अद्धेक्ष ने आज बहुत अच्छी तरह से समझाने का प्रयास किया, कि ये हमारी संस्कृति का हिस्सा है, हम से कोई बढ़ा आता हम उसे प्रढाम करते हैं लेकिन भारत की संस्कृत्ती की बातें रहुं जी की समझ में नहीं आएंगी जिनकी परवरिश विदेशी तरीके से हुई है मुझे लगता उन्हें मुद्रा का अर्थी नहीं पता वो मुद्रा वो सोच रहूंगे धन पैसा करन्सी आप तो अभेमुद्रा की बात करते हैं उनकी टीम ने उन्हें कुछ सिखाया होगा सुबा उनका क्या लेना देना साधना से उनका क्या लेना देना संस्कारों से उनका क्या लेना देना भारत की संस्कृति और सबबता से कभी उनके मूँ से सुना है कि बंदे मात्रम का नारा सुना है अपने कभी उनके मूँ से सुना प्रणाम शब्द सुना है राम राम सुना है भारत मता की जै सुना है कभी आपने उनके मूँ से सुना है नहीं सुना होगा ये सब की सब जो बाते हैं ये सब बैमानी है हिंदुों को गाली देना तो उनका शौक बन गया फैशन बन गया है पर आज सवाल ये है कि लोगसभा के पटल पर जो राहुल गांदी जी ने पूरे हिंदु समाज को गाली दी है क्या उससे अखलेश की अदब सहमत है जवाल देना ये वो सब नेता हैं जिन्होंने अपना नेता राहुल जी को चुना है मेरा सवाल कॉंग्रेस पार्टी से नहीं है मेरा सवाल आज विपक्ष के उन नेताओं से जो भी राहूल जी कह रहे हैं उससे सहमत है यह जवाब इनको देना चाहिए और देना पड़ेगा लेकिन विपक्ष के नेताओं को यह समझना चाहिए कि कॉंग्रेस को बरबाद करने में उन्हें 15 वर्ष लगा पूरे विपक्ष को पूरे विपक्ष की नईया डुमोने में उन्हें कितना समय लगेगा आज तो पहला दिन है अभी तो शुरुवात है इफ्तिदाई इश्क है रोता है क्या आगे आगे देखिये होता है क्या है जिस तरह से कॉंग्रेस को बरबाद किया है राहुल जी ने, पूरे विपक्ष को भी बरबाद करने का, बरबाद करने मुने ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, पूरे विपक्ष को जवाब देना पड़ेगा, क्या हिंदू समाज हिंसक है, बस. इस अगनिवीर के थे बरबाद किया जा रहा है, से ना को भी दिना के बरबाद करने के उससे? का मिलता है वो भी हम अपना स्वभाग समझते हैं हम मा भारती के सपूत हैं सहाब उन से पूछो ना जो देश की सीमाओं के ऊपर खड़े होकर के राद दिन देश की सुरक्षा करते हैं तो इस जजबे को ये नेता नहीं समझेंगे ये नहीं समझेंगे इनकी समझ में नहीं इनके दिमागों से वो सौफ्ट्वेर ही गायब हो गया है देश भक्ती का सौफ्ट्वेर राष्ट भक्ती का सौफ्ट्वेर सनातन का धर्म का परंपराओं का ये सौफ्ट्वेर गायब हो गया है अब उसे दुबारा अपलोड करने के लिए पता नहीं क्या करना झाल झाल